हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है jio academy में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे course work से रिलेटेड डाउट्स। बहुत से लोगों के पास, जैसे मीना जी ने मुझसे कुछ क्वेश्चंस पूछे थे, तो वो हम वीडियो के लास्ट में देख लेंगे, उनके डाउट्स को क्लियर करवा देंगे। आप लोग के लिए भी इंपॉर्टेंट है वो डाउट्स, ठीक है। एक बात का और ध्यान रखें, वीडियो को ध्यानपूर्वक सुना करें। यदि यदि आपको समझ में नहीं आता है तो दोबारा देखें, लेकिन यदि आप कमेंट बॉक्स पे आप इरेलीवेंट क्वेश्चंस पूछेंगे, क्योंकि जो भी मैंने वीडियो में बता दिया है आप उसको भी बार बार पूछे जा रहे हैं, तो फिर वो सही नहीं होगा, है ना। तो इससे अच्छा है क्या है कि वीडियो को इग्नोर करते हुए आप बी यू के साइट में जा कर के वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लें, वहाँ से समझ लें, क्योंकि मैं कोई भी बताती हूँ बात उसको ध्यानपूर्वक सुने और समझ में आ जाएगी बात। मैं इतना क्लिष्ट हिंदी या इंग्लिश नहीं यूज़ करती, ठीक है ना, लिटरेचर यूज़ नहीं करती, इसलिए आप जो है सही तरीके से समझा करें और सुना करें। चलिए तो देख लेते हैं। सबसे पहले ये है कि आपकी क्लास एक दिसंबर से स्टार्ट हो रही है। अब उसके बाद जो course work की कक्षाएँ होंगी, क्लास होंगी, वो 10 से लेकर के 6 बजे तक रहेंगी। मतलब इनमें से कोई भी समय हो सकता है, 10 से 6। और संडे को ऑफ रहेगा। यदि जैसे मान लो कुछ फैकल्टीज़ ऐसे होते हैं कि कि नहीं हमें संडे को ही स्पेशल क्लास ले, लेना है, तो वो उस टाइम में वो ले सकते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं ले सकते। लेकिन यदि विशेष तौर पे बुलाया जाएगा तब कि आपको आना ही है संडे को, तब नहीं तो अदरवाइज़ आपको दस से छः बजे का ही टाइमिंग रहेगा। और कुछ फैकल्टीज़ ऐसी भी होती हैं, जैसे मान लो हम किसी ऐसे फैकल्टी को हायर कर लिया जो किसी और यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं, तो उनका टाइमिंग दस से चार है और आप लोग को भी टाइम देना है, तो उनकी टाइमिंग हो सकती है सुबह भी हो सकती है, आठ से दस भी हो सकती है, है ना। तो ये भी ना रखें कि जो है मतलब सुबह आपकी टाइमिंग नहीं हो सकती क्लास की, ये तो ऑफिशियली टाइमिंग बता दिया गया है। हो भी सकती नहीं भी हो सकती, डिपेंड अपॉन मतलब फैकल्टी पे डिपेंड करता है कि वो क्या चाहता है, पहली बात। दूसरी बात ये भी है कि संडे को क्लास नहीं लगेगी, ठीक है। और साथ ही साथ में एक बात और बताना है आप सभी को, हाँ, थ्री मंथ्स की क्लास आपकी यूनिवर्सिटी में लगेगी, और जो थ्री मंथ्स की क्लास लगेगी उसमें जो पहला आ, वो होगा, मतलब जो पहला पीरियड होगा या कि फिर एक टाइमिंग दिया गया है इसका रिसर्च मेथोडोलॉजी का कि कब से कब तक क्लास लगेगी रिसर्च मेथोडोलॉजी की, तो हम दिखा देते हैं। ये देखो, रिसर्च मेथोडोलॉजी का सेपरेट ही बना है क्या, एक जनवरी से लेकर के सॉरी एक दिसंबर से लेकर के ट्वेंटी नाइन जनवरी तक आपकी सिर्फ रिसर्च मेथोडोलॉजी और कंप्यूटर एप्लीकेशन की क्लास लगेगी, ठीक है। मतलब दो पीरियड एक साथ लगेंगे।
या कि फिर ऐसा भी कर सकते हैं कि दो पीरियड एक साथ रिसर्च मेथोडोलॉजी की हो जाए, या कि फिर दो ही पीरियड कंप्यूटर एप्लीकेशन का हो जाए। वो वो सब डिपेंड करता है आपकी क्लास में कौन सा फैकल्टी उस टाइम में अवेलेबल है, ठीक है? और एक बात का ध्यान रखें, जब आप course work की क्लास के लिए जाओगे तो उसमें ये होगा कि जब आपकी क्लास लगेगी तो जो कला के विद्यार्थी होंगे, कला में इतने सब्जेक्ट आएँगे, नृत्य, अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, दर्शन शास्त्र, संस्कृत, है ना? नृत्य मतलब डांस, अंग्रेजी, English, Hindi, music, philosophy and Sanskrit and Urdu. इनकी क्लास रिसर्च मेथोडोलॉजी और कंप्यूटर एप्लीकेशन की एक साथ लगेगी, सारे बच्चे एक साथ आएँगे और है ना, और टाइमिंग कुछ भी हो सकता है। टाइमिंग सिर्फ दो घंटे का टाइमिंग रहेगा, नब्बे मिनट का टाइमिंग रहता है, मतलब कम से कम तीन घंटे की क्लास लगेगी। उसके बाद आप तो फ्री फ्री हो, आप लाइब्रेरी घूमो, लाइक बुक्स पढ़ो, है ना, कुछ भी करो, आप अपना जॉब भी कर लो, वो आप सब कर सकते हो, लेकिन तीन घंटे की क्लास के लिए आपको आना ही पड़ेगा, ठीक है। इसी तरीके से मान लो हम वाणिज्य में हैं तो वाणिज्य की क्लास तो सेपरेट ही लगेगी, मतलब वाणिज्य का रिसर्च मेथोडोलॉजी और कंप्यूटर एप्लीकेशन वाणिज्य वाले में ही लगेगा, जहाँ वाणिज्य की क्लासेस लगेंगी। शिक्षा में शिक्षा और यौगिक साइंस इनमें साथ में लगेगा। और जो गृह विज्ञान के लिए जो रिसर्च मेथोडोलॉजी कंप्यूटर एप्लीकेशन उनका भी ऐसा ही रहेगा, जो कि जिसमें एक्वाकल्चर हो गया, बायोटेक्नोलॉजी, वनस्पति, पर्यावरण विज्ञान, जेनेटिक्स, माइक्रोबायोलॉजी, जूलॉजी, इन सभी के स्टूडेंट एक साथ बैठेंगे, ठीक है ना, आपकी क्लास में। कब कब तक जो डेट दी गई है ना मेथोडो मतलब रिसर्च मेथोडोलॉजी और कंप्यूटर एप्लीकेशन की जो कंबाइंड क्लास लगेगी ना, उसमें जो है ये सारे बच्चे जीव विज्ञान में रहेंगे। इसके बाद देखेंगे इसे विज्ञान में, साइंस में, ठीक है ना, तो रसायन शास्त्र के एक साथ बच्चे रहेंगे, कंप्यूटर साइंस के, इलेक्ट्रॉनिक्स के, इसी तरीके से जियोलॉजी के, भौतिकी, गणित और भौतिकी के, इनके बच्चे आपके साथ में रहेंगे। रिसर्च मेथोडोलॉजी सेम साथ में पढ़ेंगे, कंप्यूटर एप्लीकेशन भी साथ में पढ़ेंगे। टाइमिंग मैंने बता दी है। और भी जो सब्जेक्ट्स हैं ना, और आप ये सोच रहे हो ना कि आपका जो है, आप यदि उन्होंने बोला है कि टाइमिंग इतने से इतने, आठ बजे से नौ बजे तक ही है, आया कि आठ से दस ही है, कि दस से बारह भी है, कभी भी चेंज हो जाती है टाइमिंग, है ना। तो इसलिए मैं कह रही हूँ क्योंकि आप लोग दूर दूर से आओगे तो एटलीस्ट एक ग्रुप बना लेना जिसमें सभी से संपर्क होता रहे और एक कनेक्टिविटी बनी रहे, और सभी प्रोफेसर, जो भी प्रोफेसर्स आपकी डीन हैं या कि को कोऑर्डिनेटर हैं, उनसे उनका मोबाइल नंबर रख लेना। कहीं ना कहीं आपको कभी ना कभी संपर्क ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन अननेसेसरी नहीं कॉल लगाना या अननेसेसरी कॉल लगाना स्टार्ट कर दो, ठीक है। ये बात हो गई। अब पेपर अपने कितने होंगे, मतलब कितने पेपर की क्लासेस लगेंगे। देखो, एक होगा रिसर्च मेथोडोलॉजी का होगा, ठीक है ना, इसकी क्लास लगेगी, कंप्यूटर एप्लीकेशन की लगेगी, और advance course in a relevant subject, इसकी लगती नहीं है मोस्टली, लेकिन यदि वो लगाते हैं तो अच्छी बात है, नहीं लगाते हैं तो तो आपको अपने से करना पड़ेगा, ठीक है? पहली बात। अब दूसरी बात ये करनी है कि आपको सेवेंटी फाइव परसेंट अटेंडेंस चाहिए चाहिए, ठीक है? मान लो आपका सेवेंटी हुआ तो कोई दिक्कत नहीं, अटेंडेंस दिक्कत नहीं, लेकिन सेवेंटी हुआ तो सेवेंटी से कम हुआ तो फिर प्रॉब्लम हो जाती है। और सभी अलग अलग रजिस्टर बनता है, जैसे रिसर्च मेथोडोलॉजी का अलग बनेगा, कंप्यूटर एप्लीकेशन का अलग बनेगा, इन सब का अलग अलग बनता है, अलग अलग साइन होते हैं। जैसे जाते वक्त साइन किया, आते वक्त साइन किया, ऐसे। और हाँ, ये तो आपने पता ही, मतलब पता ही बता ही दिया, बहुत पहले ही बता दिया इन सब के बारे में कितने पर कितने मार्क्स का होता है, है ना, और परसेंटेज कितने चाहिए। अब देखो, रिसर्च मेथोडोलॉजी के चालीस कालखंड होंगे। एक बात और, और बता रही हूँ, जब वो आ, आपको पढ़ाएंगे, ठीक है ना, तो आप अच्छे से थोड़े से शॉर्ट नोट्स तैयार कर लेना और बुक्स का पता कर लेना, बाद में बहुत दिक्कतें जाती हैं, ठीक है ना। तीस कालखंड होगा advance course in relevant subject, ये मोस्टली नहीं लगाते हैं लोग, ठीक है ना, क्लासेस नहीं लगाते। तीस कालखंड होगा कंप्यूटर एप्लीकेशन का, हाँ इसका ज़रूर लगाते हैं, ये बहुत अच्छे से क्लास लगती है दोनों की रिसर्च मेथोडोलॉजी की। नहीं लगती है तो आप लोग प्लीज़ कंप्लेन करना और एप्लीकेशन लिखना, क्योंकि अपना टाइम बर्बाद करने नहीं आए हो, अपना यहाँ पे अपना कुछ ना कुछ गेन करने आए हो, पैसा बर्बाद करो माता पिता के, अपना खुद का। तो एटलीस्ट आप इस चीज़ को समझो कि क्लास नहीं लग रही है तो उसके लिए ऑब्जेक्शन करो, ये नहीं कि सोते रहो, क्लास फिर कभी देख लेंगे, ठीक है ना। चलो अब देख लेते हैं अब क्या हुआ, एक क्वेश्चन और क्या था आप लोग के मन में। अब अब देखेंगे बुक, मिथिलेश मीना जी मुझसे पूछते हैं कि मैम course work एग्ज़ाम की कोई बुक भी आती है क्या? हाँ आती है, कोठारी की बुक चलती है, यदि आप साइंस बैकग्राउंड से हैं तो कोठारी की बुक चलती है। न्यू एडिशन वाला भी है, ओल्ड एडिशन आपको गूगल पे जाके सर्च करेंगे तो अपने आप डाउनलोड हो जाएगा। जो हिंदी वाले हैं, हिंदी मीडियम के हैं, उनका एक शर्मा करके हैं, उनकी भी पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। मैंने वीडियो बना दिया है कि कैसे आपको कोठारी वाली बुक डाउनलोड करना है। हाँ ये है कि आपको ओल्ड वर्जन मिलेगा, लेटेस्ट के लिए आपको परचेस करना पड़ेगा, पहली बात। और दूसरी बात ये है कि उसमें आर्ट वालों का भी कंबाइन है और साइंस वालों का भी कंबाइन है, मतलब एक बहुत ही मोटी सी आती है, ठीक है ना। पीडीएफ के रूप में भी मिल जाएगी और आपको परचेस करोगे तो वहाँ से भी मिल जाएगी। और जब आप बुक लो तो पढ़ो, और जैसे आप मान लो रह रहे हो, रहोगे, है ना, एक बोलते हैं ना एक किराए से रहोगे, तो कहीं ना कहीं आपको वो बुक पहले पढ़ के जाओ और फिर सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ो, और फिर जब क्लास में जाओ तो वहाँ से डाउट्स पूछो अपने, है ना, कि ये नहीं आ रहा मैम, इसके बाद क्या होगा, इसके बाद क्या होगा। तो उससे आपको भी थोड़ा सा मतलब सीखने में अच्छा लगेगा, और, और वहाँ पे ये भी होगा कि कुछ ना कुछ आपने नॉलेज गेन करा, ठीक है? इसके बाद क्या क्या करना है? पुराने पेपर मिल सकते हैं का? हाँ मिल सकते हैं। आ, मिल जाएँगे मैं अपलोड कर दूँगी। ठीक है ना? क्या जो जो डेट दे, दे रखी है उसी डेट को सब होगा? क्या आगे पीछे कुछ नहीं होगा? नहीं नहीं देखो क्या है आगे पीछे हो सकता है। आ, मतलब एक दो महीने का डिले हो सकता है या थ्री मंथ्स का डिले हो सकता है इससे ज़्यादा तो नहीं होगा। और होना होगा तो फोर मंथ्स भी डिले हो सकता है। ये barkatullah यूनिवर्सिटी ना कभी भी आ, कह देती है लेकिन अपने बात पे कभी कायम नहीं रहती। यदि आप लोग का शेड्यूल वाइज हो जाता तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि आपका काम जल्दी हो जाएगा। और इस बात के लिए ना रखें कि भैया टाइमिंग इतना अच्छा शेड्यूल दे दिया गया है तो क्या इसमें हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। आपको करना पड़ेगा। और अच्छी बात है कि आप यदि barkatullah यूनिवर्सिटी इसको फॉलो कर रही है तो आपको भी इसको अच्छा अच्छा ही समझना चाहिए, ठीक है। और क्लासेस संडे को भी लगेगी? नहीं, नहीं लगती संडे को क्लासेस। और ये है कि यदि फैकल्टी ने बोला स्पेशल क्लास के लिए तो लग सकती है, ठीक है। एक बात और, दूसरी बात ये है कंप्यूटर एप्लीकेशन के लिए पीडीएफ जो है बहुत सारी पीडीएफ मिल जाती हैं, है ना, तो गूगल पे जाके सर्च कर लेना, वही वही आएँगी। हाँ, सन जैसे एसपीएस जिनमें भी एसपीएस सॉफ्टवेयर है, अभी बहुत सारे मतलब उसमें हैं, तो उनको थोड़ा अच्छे से नोट्स तैयार कर लेना क्योंकि एसपीएस से क्वेश्चंस आने ही आने होते हैं। रिसर्च मेथोडोलॉजी में शायद नहीं, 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 कंप्यूटर एप्लीकेशन में मुझे याद नहीं आ रहा है, मैं जब कभी वैसे भी सिलेबस का वीडियो बनाया है तो आप उसमें देख लेना और बुक्स को डाउनलोड कर लेना, कोठारी की बुक। अपडेट वर्जन करना है तो आपको परचेस करना पड़ेगा, ठीक है। और जिसके पास कोई भी डाउट्स हो तो मैं नेक्स्ट वीडियो में जब बनाऊंगी तो उसमें भी डाउट्स आप लोग क्लियर कर दिया करूँगी। Thank you.